नमस्कार दोस्तों, बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपके लिए बहुत ही खास जानकारी लेकर आया हूं। तो आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो का पूरा देखिए ताकि जो मैं आपको यहां पर जानकारी दूं वो आप ठीक से समझ सकें और उसका यूज़ कर पाएँ। दोस्तों, क्या आप चाहते हैं कि आप किसी को भी जब भी फ़ोन करें तो उनके caller id या truecaller के अंदर आपका नंबर शो नहीं हो? जी, क्या अगर ऐसा आप चाहते हैं तो आप बिल्कुल सही जगह पर हैं। आज की वीडियो में आपको यही बताऊंगा कि आप किस तरह से जब भी आप कॉल करेंगे तो आप अपने नंबर को किस तरह से हाइड कर पाएंगे, आपका नंबर किसी के भी आगे फ़ोन पर शो नहीं होगा। तो उसके लिए आपको करना क्या है, सिंपली आपको अपनी फ़ोन बुक में जाना है। आपको कोई एप्लीकेशन का यूज़ नहीं करना है। यहाँ पर सिंपली अपनी फ़ोन बुक या, या आपकी कॉल बुक में आपको चले जाना है। जैसे ही आप यहाँ पर डायलर पैड पर आप जाएंगे, डायलर पैड पर जाने के बाद आपको यहाँ पर तीन लाइनें मिलेगी या तीन लाइनों के ऊपर आपको क्लिक करना है। तीन लाइनों पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा सेटिंग का, तो यहाँ सेटिंग के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। सेटिंग के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा नीचे एडवांस सेटिंग, ठीक है। एडवांस सेटिंग के ऊपर यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर एडवांस सेटिंग के ऊपर यहाँ पर क्लिक करेंगे तो थोड़ा सा नीचे जब आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन दिखाई देगा caller id, ठीक है। यहाँ पर caller id का एक ऑप्शन दिखेगा। यहीं पर हमें एक सेटिंग करनी है, वो क्या करनी है वो आपको यहाँ पर मैं बताऊंगा। तो ये caller id पर यहाँ पर आपको टच कर देना है, ठीक है। आप ध्यान से इस वीडियो में शुरू से देख लीजिए ताकि कोई चीज़ आपसे छूटे ना। तो जैसे ही आप यहाँ पर caller id पे टच करेंगे तो आपकी दोनों सिम जो भी आपके फ़ोन में डली होगी वहाँ पर आपको शो हो जाएगी। अब आप जो भी सिम का नंबर अपना शो नहीं करवाना चाहते उसको यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर दोनों पर ही सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर एक पे सेलेक्ट कर देता हूँ। देखिए जैसे ही मैंने यहाँ सेलेक्ट किया तो देखिए इस तरह से ये दोबारा इसको पूछ रहा है। अब हमें यहाँ पर दोबारा टच कर देना है caller id के ऑप्शन पर। जैसे आप यहाँ पर टच करेंगे तो यहाँ पर तीन ऑप्शन होते हैं, नेटवर्क डिफ़ॉल्ट, hide number और शो शो नंबर। अगर आप डिफ़ॉल्ट नेटवर्क का अपना नंबर शो करवाना चाहते हैं तो यहीं पर आपको क्लिक करना है पहले नंबर पे। और अगर आप अपने नंबर को हाइड करना चाहते हैं यानी कि छुपाना चाहते हैं, जो कि हम इस वीडियो में सीख रहे हैं, तो हमें यहीं पर टच करना पड़ेगा hide number पर। तो हम यहाँ पर hide number पर टच कर देते हैं। तो जैसे ही आप यहाँ पर ये सेटिंग कर देंगे, अब देखिए यहाँ पर आपको लिखा हुआ आ जाएगा कि number hidden in outgoing calls, यानी कि अब आप जो भी कहीं पर भी किसी को भी फ़ोन करेंगे तो आपका नंबर अब वहाँ पर शो नहीं होगा किसी की भी caller id या truecaller के अंदर, और आप सिंपली इसका लाभ ले पाएंगे। तो दोस्तों कैसी लगी जानकारी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों परिवार के साथ इसे शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और उसके बाद घंटे के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।